आज का सोत्र है जनक कुवाच अहो निरंजनह शान्तो बोधो अहम प्रक्रतेह परह एतावंतमहम कालम मोहे नैव विडंबिता अर्थात राजा जनक कहते हैं आश्यर्य मैं निश्कलंक सान्त प्रकति से परे ज्यान स्वरूप हो इतने समय तक मोह में संतप्त होने के कारण मैं ये देख नहीं पाया अहो निरंजनह सान्तो बोधो अहम अश्टा वक्र गिता में अब जनक के बोलने का मौका आया है अभी तक अश्टा वक्र के सुत्र चल रहे थे पहली बार जनक का बोलना घटा है इतिहास में अगर देखा जाए ये दुर्लब घटनाओं में से घटना रही किसी भी गुरू के जीवन के लिए ये दुर्लब घटना है कि ऐसा सिस्य हो जो बस चंद बातें सुनने के बाद ज्ञान को उपलब्द हो जाए बोध को उपलब्द हो जाए जनक को बोध घट गया इनलाइटनमेंट हो गया अश्टा वक्र को भी थोड़ी देर हुई बोलते हुए बस उन्हेंने समझाया ऐसा है ऐसा है और जनक बोध में प्रवेश कर गये स्टरल है ये बात ये बात ऐसी ही है और भारती दर्शन में देखा जाए दो बड़ी महत्वण धाराएं और दो महत्वण धर्म, ग्रंत या इस्प्रिच्वल जो लिटरेचर है वो पैदा हुआ एक गीता जहां पर कृष्ण और अर्जुन का समबाद है और एक ये अश्टावक्र गीता जहां अश्टावक्र और जनक का समबाद है दोनों अपने मामलों में अनूठी है गीता सुन्दर है लेकिन अगर देखा जाए वो जन सामानने के लिए समझाने के लिए और तमाम तरे की बातें उसमें समझाई गए भारती अध्यात्मिक साहित्य की जो सबसे खुबसूरा चीज है यहां पर हम जो कैरेक्टर भी लेते हैं उनके नाम भी गढ़ते हैं उन नामों के अंदर भी हम देशनाओं को टेचिंग्स को डाल देते हैं यहां कोई तिहास लिख नहीं रहा यहां कोई ऐसी कहानी नहीं बनाई जा रही जो बेमतलब की हो तो पात्रों के नाम भी अगर हम समझें तो उसमें भी पूरी बात छुपी होती है अरजों शब्द जैसे है तो वो है अरिजू जो सीधा नहीं है । टेडा मेडा सामान्य मन जो बेक्तिका है वो अरिजू है टेडा मेडा उलजा हुआ है तो उलजे हुए मन से कृष्ण समभाद कर रहे हैं उन मनुष्यों के लिए है जिनका मन अभी अरिज्जु है अरिज्जु जन जो है अब तेड़े मेड़े मन को तो तेड़े मेड़े रास्तों सही ले जाया जाएगा क्योंकि उसका धंगवई है और गीता में देखा जाए आखिर तक वो समझा भी कहां सुनता रहा खुश होता रहा और आखिर में भी समझ नहीं आई बस काम हो गया जो काम होना था वो घट गया क्रिश्ण ने अपने धंग से उसको कन्विंस कर दिया तातकालिक रूप से एक मन ऐसा भी है खोजने वाला जो तमाम तरे के उपायों, विधियों इन सब की खोज करता है तमाम तरे के तर्क, वितर्क, प्रश्न तमाम तरे की चीजे और फिर भी वो कहीं पहुँचता नहीं तो एक तो वो ढ़ंग लेकिन सम्मावना उसमें भी छुपी हुई है अगर बेटती उस सम्मावना के साथ यात्रा करे तो गीता का जो मेसेज है उसमें भी बहुत सारे सूत्र हैं, पॉशिबिलिटीज है उस टेड़े मेड़े मन के लिए जनक और अश्टावकर के संबाद में सीधा है, स्ट्रेट कोई घुमाओ फिराओ नहीं लेड़ा मेड़ा पन नहीं और जनक सब्द भी यहां पर जो आया वो भी बड़ा खुबसूरत जैसे अश्टावकर का सब्द था उसको भी हमने पहले डिकोड किया जनक सब्द का आर्थ होता है जन्म देने वाला जो किसी भी घटना प्रक्रिया समझ उसको जन्म देने के लिए तयार है तो जनक वो मन है वो माइंड है जो अब इतना मैच्योर हो गया है कि उससे जन्म की संभावना पैदा होती है वो कुछ जन्म देने के लिए ततपर है पक गया है मैच्योर हो गया है इसलिए कुछ बातें और बहुत घट गया किसी भी चीज को संचालित करने के लिए या उसको जन्म देने के लिए हम जनक का शब्द उप्योग करते हैं जैसे अपमान जनक संतोज जनक अफसोज जनक यानि कि जो संतोज को पैदा करने वाला हो जो अपमान को पैदा करने वाला हो अफसोस को पैदा करने वाला हो वो जनक है अब यहां पर ये मन इस अवस्था में आ गया है सीकर का, खोजी का जहां उससे कुछ पैदा होगा potential मैच्योर हो गया तो इसलिए भारतिये दर्शन ने भारतिये मनिशा ने इस सब्द चुन लिया जनक, कि जनक से समवाध हो रहा है कहने कोई स्टोरी लेकिन उस स्टोरी में भी नामों में भी पूरा ग्यान अब घटना ऐसी है कि जब मन इस अवस्था में आ गया हो सीकर का भटक चुका हो तमाम तरे के उतार चढ़ा हो उसने देख लिये हो और वो परिपक्कुता में हो तो फिर देर कहां लगनी है देर नहीं लगनी है फिर तो सरलता से चीजें घटेंगी जनक ने बस पहले पूँचा जिग्यासा रखी जरासी और अश्टा वक्र ने समझाना शुरू किया अब सुनते सुनते जो पूछने वाला प्रशन था जो प्रशन पूँच रहा था वो गया और अब जो बोला है जिसके प्रशन खतम हो गए जिसको समाधान उपलब्द हो गया जिसको समाधी उपलब्द हो गई अब वो बोला है इतनी त्वरित्यात्रा इतनी शडन जर्नी बहुत सवभाग्यसाली लोगों को मिलती है लेकिन सवभाग्यसाली कौन होता है क्या हम अपने सवभाग्य को रच नहीं सकते सवभाग्य एक एसी चीज है जो कहीं छुपी हुई नहीं है कि हम कहें कि कोई सवभाग्यसाली होता है हम नहीं होते या कोई नहीं होता तो हम करते क्या है ऐसा जिससे हमारा सवभाग्य मिट जाए इस पर सोचने की बात जनक ने अपने पहले ही वक्तव्य में उन बातों की तरफ इसारा भी कर दिया कि कहां से मिटता है वो सवभाग्य कहां से वो चीजें रुकती है और घटा है बोद तो वो आश्चर चकेत है अहो अहो शब्द का उप्योग वो करते है यानि कि विश्मित है अचानक जैसे किसी को अपने घर का पता मिल जाए जो खोया हुआ हो और वो विश्मे से भरे उत्सा से प्रसंदता से तो जनक के सब्दों में वही अहो आया है अश्चर चकेत है कि मैं ऐसा हूँ सारी बातें निश्कलंक हूँ ग्यान शरूप हूँ मैं बोद से भरा हूँ पता क्यों नहीं चला क्योंकि मैं मोह से ग्रस्त था मोह के अंधेरे में खोया हुआ था अब मोह जो शब्द है यही हमारे सारे उलजाव का हमारे अज्ञान का कारण है समाज में हम मोह का उपयोग भी कैज्वली करते हैं और कई बार प्रेम, मोह इन सब को गड़ मड़ कर लेते हैं मोह शब्द सिधा है मोह का शब्द जो है उसका जो अर्थ है मेरे की भावना जिसको हम अपना मान लेते हैं वो मोह बनता है हम अपने कृत्यों को अपना मान ले मोह बनता है हम अपने विचारों को अपना मान ले मोह बनता है मोह के अंधेरे में मोह के चलते हुए अब तक ये छुपा हुआ था स्वरू जनक इसकी बात कह रहे हैं क्योंकि उन्होंने उन बाहरे चीजों को उनके स्वभाव में पहले से ही थी जो उस त्रोत से उस manifestation से पहले ही घट रही थी अब जैसे कोई खोया है भटका है वो उसको अपना होना माने यानि कि मैं भटक रहा हूँ मैं खोया हुआ हूँ तो ये भी मोह है मोह का अर्थ इतना ही नहीं होता कि आप समंधों में मोह पड़के रखते हैं किसी चीज को पकड़ते हम हैं ही क्यों किसी चीज को ब्यक्ति हो व्यवस्था हो विचार हो भावना हो कुछ भी हो हम मोह से ग्रिष्ट होते हैं तो मोह सब्द का बहुत ही व्यापक रूप में हम उप्योग करेंगे जनक भी वही बात कह रहे हैं आम त जो सम्मंधी तुमारे जीवन में आ गए उनको तुमने माना कि तुमारे हैं तुमारा तो कुछ भी नहीं है सैयोग है लोग मिलते हैं थोड़ी दूर साथ चलते हैं कोई यहां किसी का नहीं होता किसी के उपर किसी भी possessionist की कोई आविश्यक्ता नहीं हम प्रेम से ठहरते हैं और प्रेम ही वह है जो यह जानता है कि यह एक आश्चर का विशय है कि हम साथ होने का आनंद ले रहे हैं लेकिन फिर भी यहां किसी का किसी के उपर कोई आधिपत्य नहीं है कोई अधिकार नहीं है कोई किसी की property नहीं है जो अहो है विश्मे है जो वंडरफुलनेस है यही जब हर जगे जाती है जो जनक के पहले ही उद्गार में आई है तो मोह तूटता है कोई तुमसे मिलता है अहो विश्मे है कि यह साथ में है कोई कारण तो नहीं था यह भी तो विश्मे है कि हम लोग यहाँ पर साथ में हैं कोई कारण तो नहीं था लेकिन हम हर चीज को रूटीनी बना लेते हैं हर चीज को क्यों ऐसा तो होना ही था ऐसा तो जरूरी था कुछ भी यहाँ जरूरी नहीं है तो उन चीजों को जब एक्स्प्लोर करना हम शुरू करेंगे तो हमको वो नीव दिखाई देगी जिसके चलते हुए हमारा बोध हमसे दूर बना रहा हर वो चीज जिस पर हमने अपनी पकड बना ली अस्तित तो किसी पकड पर भरोसा नहीं करता वो कोई यात्रा नहीं है वो अभी और यहीं है जैसे एक शब्द उप्योग करते हैं अक्सर निवेज टर्मनोलाजी भी है ध्यान और अध्यात में भी बहुत लोग उप्योग करते हैं अभी और यहीं हो जाओ be now and here मैं भी बात ऐसी बोलता हूँ अक्सर लेकिन वो अर्जुनों से होती है जनक से नहीं जब जनक लोग होते हैं तब ये बात तो नादानी है तुम और हो भी कहा सकते where else you can be तुम यहीं हो और तो वो पाए भी नहीं कहीं होने का लेकिन अगर कोई इतनी नींद में हो और मोह से उसने कहीं अपने को अतीत में मान रखा हो कहीं भविश्य में मान रखा हो कहीं उसने पकड़ रखा हो अपने को तो उसको कहा जा सकता है कि भई वर्तमान में आ जाओ आ जाओ क्या तुम तो वहीं हो जाओ का मतलब के कोई विकल्प हो वही के वही हो यही बात अश्टावक्र जनक को बोल ले हैं लेकिन यह परिपक्क कुमन हो गया वो कह रहे तुम यही हो बोध से भरे हो तुबर सुनते सुनते वो जान गए कि बोध से भरा हूं निश्कलंग बोध शरूप वो कहते कि तुमको बोध को उपलब्द होना है यात्रा करनी है तुमको ध्यान साधना, समाधी, कोर्सेज बहुत सारी सीडिया चड़नी है तो वो भी एक मोह है मोह का एक रूप वो भी है क्योंकि तुमको लगता है कि तुम कुछ करोगे तो कुछ होगा जो पहले से ही है उसके लिए तुम क्या करोगे बोध है रुका कहां से है किस दर्वाजे से हमने उसको बंद कर दिया है बस उसको देखना जनक का वही दर्वाजा तूटा है मेरे का जो भाव है वो गिरा है मैं अग्यानी हूँ या मैं ग्यानी हूँ ये भी मोह हूँ किसने तुमको बताया कि तुम अग्यानी हूँ लोग कहते हैं कि मैं ग्यान की तलास में हूँ मैं ज्ञानी हूँ तो उनसे पूछे किस ने बताया ज्ञान का पैमाना क्या है information सूचनाएं सूचनाएं तो ज्ञान का पैमाना नहीं तुम वैसे ही हो जैसे इस छण में तुम हो सकते हो पूरे अस्तित ने उस टोटल एक्जिस्टेंस ने तुमको इस छण में वैसे का वैसा ही रखा हुआ है वो टोटलिटी है वो परिपूनता है इसको देख लेना लेकिन हम जब मौह से भरते हैं तो हमारे पास दो ही विकल्प होते हैं या तो हम अतीत को खंगा ले या हम भविष्ट को खंगा ले क्यूं अतीत और भविष्ट की बातें घटेंगे कारण है उसका क्योंकि अतीत में जो जो हुआ जो तुमने पाया खोया तुमसे मिला बिछुडा तुमसे किया गया नहीं किया गया उस सबको तुम अपना मानते हो और जो तुमारे प्रति किया गया तुमारे साथ दूसरों के माध्यम से आया उसको तुम दूसरों का करना मानते हो तो अतीत बन गया फिर अतीत का स्टोर हाउस निर्मित हो गया अगर तुमको इतना ही पता चल जाए कि बस घट रहा है शरीर और मन माध्यम है कभी वो तुमारे शरीर मन के माध्यम से घटता है कभी दूसरे शरीर मन के माध्यम से घटता है घटता उस रोत से ही है घटता उस चेतना के सोर्स से ही है From that very source things are happening ने तो कोई पकड़ ने फिर अतीत कहां बनेगा अतीत बना मेरे की भावना से तुमारा होना एक खास दंग से क्रिस्टलाइज हुआ अब होना तो है वो भावना भी रहेगी तुमारी बात बहुत समझने की है तुम कहोगे कि क्या फिर मेरा होने का भाव मिट जाएगा नहीं तुमारे होने का भाव होगा लेकिन बड़ा शुद्ध क्रिस्टल क्लियर अभी तो तुमारा होना कुछ न कुछ है ये या वो दिशार दैट तुम या तो ये हो या वो हो लेकिन एक होना ऐसा है जो शरीर मन की identification से पैदा होता है वो बस होना है अलगाओ है, स्रोथ से separation है इसलिए वो ego भी है तब ही function भी होगा लेकिन इस ego पर जब तुम अपना रंग लगाते हो तो वो तुमारे लिए दुख का विशे बनता है और अज्यान का विशे बनता है और भटकने का विशे बनता है अब अतीत अगर ऐसा हुआ तुमारी पकड के कारण तो उसी से पैदा होगा भविश्य भविश से में भी तुम सोचोगे कि मैं ये करूँगा मैं ये नहीं करूँगा मेरा ये करना ठीक होगा मेरा वो करना ठीक होगा या नहीं होगा और अगर तुम अपने जीवन का विशलेशन करो घटनाएं घटती चली जाती है भविष्ची भी अपने ढंक से आकार लेता चला जाता है तुम अभी बैठकर योजना बना रहे थे और अगले पल पता चलता है तुम्हारा बुलाबा गया तब तुमारी योजना धरासाई हो जाती या योजना कोई और थी, घटना कोई और घट गई तुम्हारी योजनाए मुड़ जाती है लेकिन तुम जब अपने उस identification के साथ चलते हो तो तुम समस्याओं से घिरे रहते हो और वहीं पर पैदा होते हैं सारे अंद विश्वास कि कोई तुम्हारे भविश्य को बताएगा कोई तुम्हारे भविश्य को तै करेगा तुम सोचोगे कि ऐसा होगा और वैसा होगा तुम बस किवल कल्पना में सोचोगे सचमुच में क्या होगा ये तो कोई नहीं जानता पूरी तरह से इस बात को जानना संभव ही नहीं कि क्या होगा तो भविश्य अपनी उस विशेष्टा के चलते जिसको हम भविश्य मानते हैं खतम लेकिन एक भविश्य जो फ्लो में है वो बना रहेगा और वो कैसे बना रहेगा वो हमारे टाइम टो टाइम निकलेगा हमारे इस मोमेंट से यानि कि इस मोमेंट की जो हमारी लिविंग है इससे ही हमारा भविश्य निकलेगा वर्तमान ही फैलेगा ये मुमेंट ही फैलेगा अब लोगों की अज्ञानता क्या होती है जिससे भविष्य की दुरगटना गटती है और जो समाज में अंधविश्वास भी फैलता है तुम अपने वर्तमान में तो कोई काम नहीं करना चाहते है और तुम सोचते हो तुमारा भविष्य को या आकार ले लेगा यही तो है चाह सारी भविष्य की तुम किसी के पास जाओ कुछ करो तुमें ले कोई काम करे तुम किसी गुरू के पास जाओ किसी के पास जाओ तुमारे भविष्य को सुधारने की बनाने की कोई बात बोले वो इसलिए व्यर्थ होगी क्योंकि वो आएगी कहां से कि सोर्स से आएगी ये तो तुमको अभी पता ही नहीं सोर्स तो एक है उसते जो आएगा तो आएगा लेकिन उस सोर्स का जो manifestation तुमारे पास है वो तुमारे इस presence में है तुम अगर अपनी presence में अभी के अभी उतार आओ तो तुमारे लिए भविश से unfold होगा लेकिन बिलकुल अलग धंग से सुनने की घटना जो जनक और रष्टावेकर के बीच घटी वो इतनी महत्तपून है उसको देखें सुनने से घट गया कुछ किया विया नहीं जनक को कुछ न योग कराया न ध्यान कराया कुछ नहीं कराया बताया intensity से और एक गुरू का बताना ही intensity से परयाप्त है यह हमारी ही कमी होती है जब हम कुछ intensity से सुन नहीं पाते तब उसको कुछ कराना पड़ता है किछा चलो, करो करते करते तुम किसी दिन उस मुकाम पर आओ जब उसकी तरफ देखो उसको सुन पाओ वो एक आग की तरह है Like a burning fire तुम देखो तो जल सकते हो इसी घटना के परिप्रेक्ष में देखें सब घटनाई देखें कैसे जुड़ती है अध्यात में और एतिहासिक रूप से हो सकता है महावीर को जनक का पता भी न हो अस्टावकर का पता भी न हो हो सकता है पता हो उन्होंने जानने की कोशिस भी न करी कुछ कह नहीं सकते जैसे मुझे भी तमाम गुरुओं के बारे में नहीं पता जिनका पता है उनका पता है लेकिन घटनाएं ऐसे घट्टी हैं जैसे वो एक दूसरे से अंतर संबन देते हैं महावीर ने भी सुनने पर बहुत जोर दिया और उन्हों ने उसको ब्यवस्था गत रूप दे दिया अश्टा वक्रोर जनक की घटना तो एक परिपक्वता में घटी हुई घटना थी एक ऐसा सीकर जो परिपक्वता घट गई घटना महावीर ने कहा कि तुम परिपक्वता की तलास कर सकते हो तो इसलिए उन्होंने स्त्रावक यहने सुनने वाला स्ताधक नहीं कहा कि तुम साधक बनो उन्हें कर स्त्रावक सुनो अगर तुम सुन सकते हो तो घटना घट सकती है और स्रावक बोलने के अलावा जो उन्होंने काम किया वो ध्यान का जो धंग उनके माध्यम से निकला उसको उन्होंने का सामाईक, समय में प्रवीश महावीर की ध्यान की विदी का नाम है सामाईक अब सामायिक कोई विधी नहीं है वो methodless method है वो कहरें समय में प्रवेश कर जाओ बस बैठो सांग, silent और बस समय में प्रवेश कर जाओ समय में प्रवेश का अर्थ है अतीत और भविश्य से अलग वो हमारे psychological time है जो real time है वो है present, वर्तमान उसमें आजाओ, अपने present को तुम totally, completely, absolutely जीओ तो वो हो गया सामायिक अब अगर कोई सामायिक भी साधने लग जाए तो भविश्य में निकल जाएगा साध होगे, तो घटना कहीं भविश्य में होगी और घटना तो अभी ही होगी कितने ध्यानी हैं जो ध्यान में कभी बैठते हैं और यह मान कर बैठते हैं कि अभी होगा या कभी नहीं होगा कम से कम रोज इस बात को सोचा तो जा सकता है या भी या कभी नहीं लेकिन हम लोग तो convinced हैं बैठते रहेंगे साल दर साल जन दर जन चलता रहेगा स्वभाविक है हमने time पैदा कर दिया हमने भविश से पैदा कर दिया वो खिच जाएगा वो लंबा होगा और रचा हमने ही है अगर हम उस source के manifestation है तो हम भी वही रचनाकार हो गए we are co-creator हम co-creator हो गए इसलिए जनक सब्द यहां पर भोट खुपसूरा ढंक से आया है इस संबाद में जन्म देने वाले रचने वाले हमारा मन जब परिपक्कुता में है तो हम भी रचने वाले हैं अश्टावक्र से सुनने वाला जो सीकर है वो रचने वाला है यह जनक, Creator तो Creator एक तो सोर्स है जिससे सब कुछ रचा जा रहा है और सोर्स से ही चुकि हम भी निकले हैं तो हम भी Creator है, हम भी जनक ही हैं अब उसको हम को Creator कह लें तब भी बात ठीक है कि यानि सह स्ट्रजन के हम यात्री है तो अब जब सम्भावना हमारी इतनी बड़ी है तो हम चाहें तो भविश्य फैलाएं भविश्य की रचना करें हम चाहें तो अभी के अभी उस बोद में प्रवेश कर जाएं चाहें तो हम भी जनक की तरह कहें अहो मैं तो निसकलंक हूँ, ऐसा हूँ, बोध सरूप हूँ लेकिन हमने अभी उसको hold पे रखा हुआ है हमें greed नहीं है, convinced भी नहीं है हमको लगता है ठीक है, ठीक होगा होगा करेंगे, अभी जल्दी भी क्या है जनक को जल्दी होगी, हमको तो जल्दी नहीं है फिर हमारे दिमाग में बहुत घूमने लगता है कि कितना तो spiritual साधना का जाल है कितनी ध्यान विधियां है, कितने package, कितने course, कितना system उसको भी कुछ जाने, उससे गुजरे तो जितने भी यह सब system package बनते हैं, यह अरजुनों के लिए हूम ते रहो, टेड़े, टेड़े, मेड़े, मेड़े और जब जनक बनोगे, creator बनोगे, स्रजन करने वाले बनोगे तो यह सब घुमाओ की जाल की जरूरत नहीं फिर गुरू की presence परयापत है गुरू का होना परयापत है भारत में इसलिए बड़ा ही विरोधा भाशी presentation हुआ गुरू का होना और ना होना जिन गुरूओं की presence बहुत ज़्यादा स्रजनात्मक और बहुत ज़्यादा रूपांतरन लाने वाली थी तुम देखो के उन्होंने हमेशा गुरू का इंकार किया और जो गुरू गोबर गड़ेश रहे और गोबर गड़ेशों को पैदा करने वाले रहे वो गुरूओं का बहुत महत्त बताते रहे कि गुरू तो जरूरी है गुरू के बिना काम नहीं बनेगा और ये कबीर ने भी कहा लेकिन कबीर का धंग अलग है कबीर उस सेनी में नहीं पढ़ते है क्योंकि जब गुरू बैठता है और अपना ही गुर्णगान करता है जो कि तमाम जगों पर तुम देख सकते हो तो इंडिरेक्ली वो अपना ही तो गुर्णगान कर रहा है अगर मैं यहाँ पर तुमको बैठ कर कहूँ कि बिना गुरू के काम नहीं होगा तो इंडिरेक्ली यही कि मेरे बिना काम नहीं होगा तुमको मेरे पास आना ही पड़ेगा और मैं तुमसे हमेशा कहता हूँ कि बिनाय भी बन जाएगा आओगे तब भी बन जाएगा और ये बड़ी हैरान करने वाली बात है भारत में अश्टा वक्र जनक को तो समझाते हुए मिलते हैं इसके बाद कोई रिकार्ड नहीं कि और कहां वो समझा रहे थे किसको है रिकार्ड मुझे नहीं पता कि और कहां प्रवचन दे रहे थे कहां उन्होंने अस्रम खोला और कहां उन्होंने सिश्य बनाए एक जनक को समझाया चले गए भारत से ज़्यादा वेग्यानिक काम करने वाला अंतर जगत में कोई देश नहीं रहा और यहां के मास्टर्स तो बड़े अनूठ है अश्टा वक्र बातें सारी कहेंगे और सीकर के सामने डटे रहेंगे यानि कि जो जलती हुई आग है वो तो सामने जल लही है तुमारे लिए कदम उठाने के जरुरत है कि तुम उसमें छलांग लगाओ फिर दूसरा सबसे बड़ा नाम आता है बुद्ध का यूं तो लगता है कि वो सन्याशी बना रहे थे दिक्षा दे रहे थे लेकिन गुरु को इनकार करने वाले लोगों में से वो भी उतने ही बड़े थे जो कहते हैं कि तुमें अपने आप ही चलना है अपने आप ही खोजना है और बुद्ध को मैं सासी भी कहता हूँ सासी ये कि वो बात भी कह रहे हैं और सामने वो सहयोग देने के लिए खड़े भी हैं क्योंकि वो दोनों मेकेनिजम जानते हैं कि उनके खड़े होने से बात होगी तो भाग भी नहीं रहें खड़े हैं लेकिन ये भी कहते हैं कि मोह में मत पड़ो यानि कि जो प्रेम में पड़ो लेकिन मोह में नहीं कि तमाम जगे जिसे लोग हैं बस मेरा मान कर बैठ गए हैं और आगे तो बढ़ते नहीं धार्मिक लोगों ने मेरा मान ले यह मेरा धर्म यह मेरी किताब यह मेरे बगवान यह मेरी चीजें बात खतम देंड बुद्ध के समकालिन महावीर उनके पीछे भी परंपरा चलती है लेकिन वो भी अकेले चलने वाले विक्ति अलोन वो भी गुरु मेटरियल नहीं उनके पीछे पीछे कब कहां से यह सब तेड़े मेड़े चलने वाले लोग आ गए यह मुझे नहीं पता लेकिन जैसा कि मैं उनको जानता हूं जंगल में रहने वाला मौन रहने वाला अकेला चलने वाला विक्ति जो बैठा है पेड़ पौधों से भी बात करता है चट्टानों से भी बात करता है परसूपक्षीयों से भी समवाद में है उसको ढूनने वाले लोग चले आये उसने अपनी बात शेयर कर लिए धीरे धीरे कालांतर में मुझे लगता है लोगों ने उसको सिस्टम में ढाल लिया उसको एक रेलीजन में ढाल लिया लेकिन उनकी देशना भी वही समय में प्रवेश कर जाओ अकेले अकेले चलने की उनकी बात इतनी बड़ी है कि वो किसी सहायता को ही इनकार कर देते हैं उनकी टीचिंग में कोई सहायता नहीं वो कहते हैं जरूरत क्या है सहायता तुतम मांगो जब सहायता ना हो जैसे तुम धर्ती पे चलते हुए gravitational force के demand करो कि भई समाले रहना अगर धर्ती से कोई रोज ये प्रार्थना करे समाले रहना और फिर वो एक दिन बड़ा convince हो कि धर्ती समाले रहती है देखो हमारी प्रार्थना ये असा अड़ा रही है तो बैग्यानिक रोप से कहा जाए क्या मुर्खता कर रहे हो दर्ती तो समाले हुए थी तुम इस सुबह सामना चिलाते समाले रहो समाले रहो तब भी वो समाले रहती तो कि उसका गुणधर्म वही है तो महावीर की देशना में भी यही था कि पूरे अस्तित्त ने तुमको समाला हुआ है तो किसी प्रार्थना की कोई जरूरत ने किसी साहता की जरूरता तो तब मांगो जब ना हो वो तो है ही और महावीर भी डटे रहे सीकर्स के सामने भागे ने पिर आधुनिक समय में जो सबसे जलन्त नाम आता है जिक कृष्ण मूर्ती का गुरू को इंकार करने का सबसे फियर्स जो उद्गोस है उन्होंने किया और बिरोधा वाशी डन से पैरलल समानांतर उस सीकर्स के बीच डटे हुए सीकर्स आ रहे हैं और उनके बीच प्रिजेंट लंबी समय तर 91 साल की उमर तर बिना ठके हुए कोई पूछे कि आपको क्या पढ़ी है जब गुरू का काम नहीं है जाओ कहीं किसी आईलेंड पर जाके छुट्ती मनाओ बता दिया ना बात ही बात बार बार क्या बता रहा हूँ एक बार बता दिया बात खतम आज के टाइम में तो बता के यूट्यूब पर वीडियो डाल के कहीं चले जाओ आईलेंड पर लोग देखते रहेंगे सर्च करके गुरू के कोई जरूरत नहीं लेकिन उससे तो काम नहीं होगा उस यूट्यूब के वीडियो से काम नहीं होगा किताब में लिख जाएं उससे काम नहीं होगा प्रजेंस चाहिए लाइव प्रजेंस चाहिए जो काम करेगी भारत में इसको हमेशा ऐसे जानते रहे गुरू लोग अब उनका काम ऐसा दोहरा है कि उनको तो पता नहीं कि यह आने वाला जो सीकर है अरजोन यह जनक थोड़ा उसको चलाय रखना पड़ता है चलाय रखने के लिए कभी उसको डिस्कोर्स कभी विधियां तो कभी ध्यान सिविर यह सब कराना पड़ता है और जब वही अरजोन जनक बन जाए creator बन जाए जन्म देने वाला अपने को बन जाए तब उससे सीधी बार वही हो तुम you are that और बस वो आँखों में देखेगा और कहेगा कि अहो मैं तो वही हूँ अब तक कैसे मैं इसको नहीं देख पाया या अस चर रहे हैं बात खतम तो गुरुओं का काम इसलिए बड़ा टेड़ा है दोनों तरफ से उनको चीजों को लाना पड़ता है और अश्टा वक्र जनक की गटना इसी अर्थ में बड़ी रेर हो जाती है यूँ तो गुरु सिस्षे का संबाद चल ला है और जब बात घट जाती है तो गुरु सिस्षे का illusion रह जाता है कि कौन गुरु है, कौन शिस्षे है न कोई गुरु है, न कोई सिस्षे है सब उसी illusion के field में है किसी ने अपने को सिस्षे माना था क्योंकि उसको लगता था कि अबी कुछ सीखना है जो भी वास्तविक गुरु रहा था उसने अपने को कभी गुरू नहीं माना था ये पक्की बात है क्योंकि वो जानता है ये तो ड्रामा है सिस्च ने अपने को गंभेरता से पकड़ा है वो उसका मो है कि मैं सिस्च हूँ जिस दिन कोई गुरू अपने को गंभेरता से पकड़ ले कि मैं गुरू हूँ तो बस जिसको मुहाविरा कहते हैं गई भैस पानी में गुरू कभी गंभेटा से नहीं पकड़ता कोई कि वो जानता इल्यूजन है मैं भी वही हूँ तुम भी वही हूँ एक ही चेतना है I am that, you are that तत्वमसी तुमको बस अहो बोलने की जरूरत है और अरजुन से जनक तक जाने की जरूरत है आज के लिए तनी बाद